हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त भानु भार्गव और आप देख रहे हैं Gk with Bhanu चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में हम कवर करेंगे बायोलॉजी के 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन इस वीडियो के अंतर्गत तथा साइंस के 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। साथ में दोस्तों बायोलॉजी के 30 जो क्वेश्चन हैं वो विज्ञान के अंतर्गत ही आते हैं, यानी जो सिक्स टू टेन के सभी शिक्षक हैं उनके लिए उपयोगी है और बायो के इलेवेंथ और ट्वेल्थ के जो शिक्षक साथी हैं उनके लिए C M rise entrance परीक्षा की दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं कि किस टॉपिक पर हम और वीडियो लेकर के आएँ। साथ में हमारी प्लेलिस्ट पर इसके पार्ट अन्य, जैसा कि ये पार्ट फोर है तो इसके part one, part two, part three playlist पर चैनल की मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों अब हम वीडियो शुरू करते हैं, आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो साथियों पहला क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा हो जाता है? वायरस के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा, नेमेटोड के द्वारा या प्रोटोजोआ के द्वारा। तो जो दूध खट्टा हो जाता है यानी दूध से दही बन जाता है वो किसके द्वारा? बैक्टीरिया के द्वारा बन जाता है। तो इसका राइट आंसर है बी, बैक्टीरिया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु संक्रमण संक्रमण के कारण होता है? जीवाणु संक्रमण के कारण होता है। तो पैचिस, दमा, कुष्ठ, ये सभी। तो दमा जो कि इसके अंतर्गत नहीं है, पैचिस भी नहीं है, ये वायरस के द्वारा होता है। कुष्ठ, तो साथियों इसकी एक ट्रिक मैंने बनाई है और जो कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, साइंस की या विज्ञान की प्लेलिस्ट में, जिसकी ट्रिक शॉर्टकट में है पीजीटी है कोडिनिका। तो इन सभी एक एक अक्षर से सभी बीमारियों के नाम हैं। को से कोड या कुष्ठ रोग हमने इसमें रखा है, पी से प्लेग है जहाँ पर, पी जी, जी से गोनेरिया और टी से टाइफाइड और टीबी, टिटनेस, ये जीवाणु द्वारा होने वाले रोग हैं। पीजीटी है से हैजा हो जाएगा, को से कुष्ठ और डी से डिप्थीरिया, नी से निमोनिया, का से काला जार या काली खांसी, काला जार नहीं सॉरी, काली खांसी। तो ये सभी बीमारियां इसके अंतर्गत आती है। पीजीटी है कोडिनिका जो कि बैक्टीरिया से होने वाले रोग की शॉर्ट ट्रिक है। तो इसका हम आंसर देखते हैं, कुष्ठ रोग। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? तो इनो इवानोवस्की। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। चेचक के लिए टीबी का विकास किसने किया था? चेचक के टीके का विकास किसने किया था? तो एडवर्ड जेनर ने किया था इन इसका विकास। और चलिए अगला देखते हैं, दूध से दही के रूप में जमने का कारण क्या है? दूध से दही के रूप में जमने का कारण क्या है? तो इसका आंसर है लैक्टोबैसिलस।
निम्न में से कौन सा स्वपोषी होता है? शैवाल, विषाणु, कवक, प्रोटोजोआ। तो इसमें पूछा गया है स्वपोषी जो अपना स्वयं पोषण करता है वो कौन सा होता है? तो शैवाल ही होते हैं जो अपना स्वयं भोजन बनाते हैं। नेक्स्ट, किसका रोग, टिक्का रोग किस, किससे होता है, यानी कौन सी फसल में होता है ये टिक्का रोग? तो इसे देखते हैं, ये मूंगफली में लगने वाला टिक्का रोग है। और एचआईवी द्वारा होने वाले रोग कौन से हैं? तो एचआईवी द्वारा कैंसर तो होता नहीं है, क्षय रोग भी नहीं होता, अथ आतशतक या इनमें से कोई नहीं। तो आतशतक ये कौन सा रोग होता है? क्योंकि इसके द्वारा तो एड्स होता है। तो देखते हैं इसका राइट आंसर। तो आ, ये एड्स जो रोग होता है वो इसके द्वारा होने वाला रोग है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? मलेरिया, यक्ष्मा और चेचक, पीलिया। तो मलेरिया जो कि प्रोटोजोआ के द्वारा होता है, यक्ष्मा यानी टीबी, राजयक्ष्मा, यक्ष्मा ये टीबी के नाम है, सिलसोथ। और तो ये भी जीवाणु के द्वारा होने वाला रोग है। और इसमें चेचक जो है जो वायरस के द्वारा, पीलिया भी जीवाणु के द्वारा, तो चेचक। नेक्स्ट है, किस शैवाल में आयोडीन प्राप्त होती है? आयो आयोडो आडोगोनिया। तो ये ऑप्शन आपको दिए हैं दोस्तों, इसका हम जवाब देखते हैं। तो लेमिनेरिया। हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है किसके द्वारा? विषाणु के द्वारा, जीवाणु के द्वारा, ईस्ट के द्वारा, प्रोटोजोआ के द्वारा। तो हाइड्रोफोबिया जो रोग होता है वो वायरस के द्वारा होने वाला रोग है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें एंजाइम्स एंजाइम्स नहीं होते हैं? तो किसमें नहीं होते? विषाणु में, जीवाणु में, शैवाल में, लाइकेन में। तो लाइकेन में एंजाइम्स नहीं होते हैं, तो ये विषाणु में होते हैं साथियों। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कुत्ते के काटने से जिस विषाणु के द्वारा घातक रोग उत्पन्न होता है क्या कहलाता है? हैजा, पैचेसियम, हाइड्रोफोबिया। तो ये हाइड्रोफोबिया होता है, जिसे रेबीज या हिंदी में जलांतक कहा जाता है। तो हाइड्रोफोबिया जिसमें जल से डर लगने लगता है, तो कुत्ते के काटने से होने वाला रोग है रेबीज, और इसे जलांतक या हाइड्रोफोबिया भी कहा जाता है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन, सार्स क्या है? संचार प्रणाली, विषाणु जनित रोग, कवक द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो ये वायरस से जो कि आजकल सार्स कोरोना वायरस जो फैला हुआ है, तो ये इसी के द्वारा होने वाला रोग है। किसके द्वारा? विषाणु या वायरस के द्वारा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। खतरा निम्नलिखित निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है। जीवाणु के द्वारा, माइकोप्लाज्मा के द्वारा, विषाणु के द्वारा, शैवाल के द्वारा होता है। तो विषाणु के द्वारा खसरा खसरा जो होता है वो किसके द्वारा होने वाला रोग है? विषाणु के यानी वायरस के द्वारा। अगला क्वेश्चन दिया है साथियों, आलू में मोजेक रोग का, मोजेक रोग का कारक तत्व है कौन सा? फफूंदी, लाइकेन, जीवाणु या विषाणु? तो इसका सही जवाब है साथियों विषाणु के कारण ये होता है। जंतु में होने वाली फूट एवं माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होती है? विषाणु के द्वारा, प्रोटोजोआ के द्वारा, जीवाणु के द्वारा या ये सभी? तो ये विषाणु के द्वारा होने वाला रोग है। नेक्स्ट है, शैवालों की कोशिका कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? शैवालों की जो कोशिका भित्ति बनी होती है वो किसकी बनी होती है? तो सेलुलोज की बनी होती है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कैल्प कैल्प प्राप्त होता है लाइकेन से, समुद्री शैवाल से, जलीय शैवालों से या शैवालों से किसके द्वारा प्राप्त होता है? तो ये समुद्री समुद्री शैवाल के द्वारा प्राप्त होता है, जलीय या समुद्री, सही। तो इसका राइट आंसर है साथियों बी, समुद्री शैवाल के द्वारा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की लाल सागर का रंग रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? लाल सागर का रंग लाल किसकी उपस्थिति के कारण होता है? मॉस, लाइकेन, शैवाल या जीवाणु के द्वारा होता है। तो साथियों जो शैवाल है वो हरे रेड ग्रीन कलर की ना होकर के रेड कलर की शैवाल पाई जाती है लाल सागर में, इसलिए इसका नाम लाल सागर पड़ा। तो ये जो रंग है वो किसकी उपस्थिति के कारण? शैवाल के कारण होता है। नेक्स्ट दिए है अगर अगर किससे प्राप्त होता है? अगर अगर किससे प्राप्त होता है? तो ये भी शैवाल से ही प्राप्त होता है। नेक्स्ट, वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कवकों का अध्ययन किया जाता है कहलाती है, क्या कहलाती है? तो इन शाखाओं से रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर आएगा। सभी शाखाओं की एक हम अलग से वीडियो लेकर के आएंगे किस शाखा के अंतर्गत कौन किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है। तो वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कवकों का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाती है? तो इसका सही जवाब है माइक्रोबायोलॉजी कहलाती है। नेक्स्ट, कवकों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? कवकों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो लाइकेटिन से बनी होती है, सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज कहा जाता है जिसे। और नेक्स्ट देखते हैं, सभी कवक सदैव होते हैं कैसे? मृतोपजीवी, परजीवी, विविध पोषी या स्वपोषी होते हैं। तो जो होते हैं विविध पोषी होते हैं कवक। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, वृक्षों की छाल पर उगने वाले कवक कहलाते हैं। कवक से रिलेटेड ही सभी क्वेश्चन आ रहे हैं। वृक्ष, तो इसका राइट आंसर क्या होगा देखते हैं, कोर्टिकोलस। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो साथियों गोबर पर उगने वाली कवक कहलाती क्या है? गोबर पर उगने वाली कवक क्या कहलाती है? और इसका सही जवाब है को कोप्रोफिल। चलिए देखते हैं इसका आंसर, कोप्रोफिलस ये कहलाती है। गोबर पर उगने वाली कवक के लिए कहा जाता है। निम्न में से किसके किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? कवक में, शैवाल में, बाय तो किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? भाई कवक ही चल रहा है तो कवक में ही होगा ये टॉपिक। इसी के रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है। खाली चट्टानों पर उगने वाली लाइकेन को क्या कहा जाता है? खाली चट्टानों पर उगने वाली लाइकेन को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है इसके लिए? चलिए इसका आंसर देखते हैं। सेक्सी कोल्स कहा जाता है। नेक्स्ट, जापान में लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में खाते हैं? जापान में तो इंडोकार्पन को खाते हैं। नेक्स्ट है, मिर्गी की औषधि किस लाइकेन से प्राप्त होती है? मिर्गी की जो औषधि है वो किस लाइकेन से प्राप्त होती है? तो परमेलिया से होती है। ये किससे होती है? चलिए इसका आंसर देखते हैं, परमेलिया। तो साथियों, अब साइंस के 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को हम इस वीडियो में कवर कर रहे हैं। ये बायोलॉजी के रिलेटेड क्वेश्चन थे। साथियों, इसके अगले पार्ट हम फाइव में इस पर हमें अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो इसका पार्ट फाइव लेकर के आएंगे और आप वीडियो को कंटिन्यू देखिए। इसके जो 91 से आगे के जो क्वेश्चन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं। और साइंस के भी अभी इसमें हम 20 क्वेश्चन को कवर कर रहे हैं, 20 से लेकर 40 तक, और उसके बाद वाले भी क्वेश्चन बेहद महत्वपूर्ण और बहुत अच्छा पार्ट फाइव बना करके लाएंगे। बस हमें इस पर रिस्पॉन्स अच्छा मिले इस वीडियो पर। चलिए तो आप साइंस के क्वेश्चन देखते हैं। चमगादड़ अंधेरे में भी उड़ सकती है क्योंकि उन्हें सहायता प्राप्त होती है किसके द्वारा? तो सुपरसोनिक जो किरणें रहती है, अल्ट्रासोनिक जिन्हें कहा जाता है, आ, वो किरणों की वजह से यह रात में भी देख सकती हैं। डॉल्फिन मछली भी इसकी के आवाज़ को बारीकी से सुन लेती है, छोटी से छोटी आवाज़ के लिए। तो ये आ, इसका राइट आंसर है बी, अल्ट्रासोनिक वेव। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन दिया, एल्युमिनियम किस खनिज से प्राप्त की जाती है? मोनामोन मोनानाइट, एंथ्रेसाइट, बॉक्साइड या थोरियम। एल्युमिनियम का तो बॉक्साइड है इसका, एल्युमिनियम का जो अयस्क। नेक्स्ट है, ब्लैक होल क्या है? ब्लैक होल क्या है? तो ब्लैक होल निहारिका है, उल्का है, सूर्य में के धब्बे हैं। तो ब्लैक होल ये घटना होती है जो कि ब्लैक होल ये सूर्य से रिलेटेड है, लेकिन सूर्य के धब्बे नहीं कहलाते हैं। चलिए इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन दिया, जल में स्थायी कठोरता का कारण क्या है? जल में स्थायी कठोरता का कारण क्या है? Magnesium carbonate, calcium carbonate, zinc chloride या कैल्शियम बाइकार्बोनेट। तो जल का जो मुख्य कारण है वो कैल्शियम बाइक्लोराइड है और इसका राइट आंसर है कैल्शियम बाइक्लोराइड। क्लो कैलोरी की मापन इकाई है कौन सी? कैलोरी ऊष्मा से मापी जाती है भाई, तो इसका ऊष्मा है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो साथियों अगला क्वेश्चन दिया है, सूर्य उदय होते समय वह वह डूबते समय लाल क्यों दिखाई देता है? तो वही प्रकाश के प्रकीर्णन की घटना के कारण सूर्य उदय और सूर्यास्त के समय सूर्य लाल दिखाई देता है, क्योंकि जो सूर्य फोटोन के जो कण होते हैं वो चारों ओर बिखर जाते हैं, तो ये प्रकीर्णन की घटना के कारण होता है। तो इसका राइट आंसर है डी, प्रकीर्णन। घर में विद्युत संयंत्र जोड़े जाते हैं किस श्रेणी में जोड़े जाते हैं? श्रेणी क्रम में, समांतर क्रम में। तो साथियों इसका सभी को पता है कि समांतर क्रम में घरों में जोड़े जाते हैं, जो विद्युत उपकरण रहते हैं वो समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में, लोहे में जंग लगना है ये क्या भौतिक क्रिया, रासायनिक क्रिया, सामान्य क्रिया या इनमें से कोई नहीं? तो भाई रासायनिक क्रिया कहलाती है। लोहे में जो लग जंग लगने की घटना को क्या कहा जाता है? रासायनिक क्रिया। नेक्स्ट विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो टंगस्टन, क्रोमियम, तांबा, जस्ता। तो टंगस्टन का बना होता है फिलामेंट, क्रोमियम धातु बेस्ट टंगस्टन ही है। चलिए देखते हैं, इसका राइट आंसर बी है टंगस्टन। केतली में पानी का गर्म होना उदाहरण है किसका? चालक का, संवहन का, विकिरण का या संघनन का? तो संवहन, विकिरण, चालन, विकिरण का ये उदाहरण हो सकता है। इसका राइट आंसर संवहन, विकिरण, संवहन। चलिए इसको, इसका राइट आंसर। अगला सवाल दिया है, एस आई में बल का मात्रक क्या होता है? जूल, न्यूटन, बाट, घन सेंटीमीटर। तो भाई इसमें न्यूटन ही होता है। नेक्स्ट है, वायु क्या है? तत्व है, मिश्रण है, यौगिक है, इनमें से कोई नहीं। तो वायु मिश्रण ही है। विभिन्न सारी गैसों को, बहुत सारी गैसों का मिश्रण रहता है, जिसमें सबसे अधिक वायुमंडल में अगर देखा जाए तो नाइट्रोजन है सेवेंटी एट परसेंट, फिर देन उसके बाद ऑक्सीजन ट्वेंटी वन। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जाता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जाता है? तो डायनामाइट जो डायनामो होता है उसमें यांत्रिक ऊर्जा जो मशीनों के द्वारा उसमें विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट किया जाता है। आपने जनरेटर देखा होगा जो कि डायनामो पर आधारित रहता है। यदि पृथ्वी पर पृथ्वी पर से कोई चट्टान चंद्रमा पर ले जाई जाएगी तो उसके भार में कमी आएगी, अंतर नहीं आएगा, उसकी मात्रा में कमी आएगी, उसके भार में कमी आएगी, उसके भार में वृद्धि होगी। तो भाई जब द्रव, उसका जो गुरुत्वाकर्षण बल छः गुना कम है तो अगर कोई साठ किलो का व्यक्ति चंद्रमा पर पहुंचता है तो वह कितने का हो जाएगा? दस किलो का कम हो जाएगा, यानी वन बाई सिक्स है, यानी छः गुना कम गुरुत्वाकर्षण बल है, इसलिए भार में कमी आएगी। तो इसका राइट आंसर है सी। और जंप अधिक लगा देगा साथियों, अगर चंद्रमा पर देखा जाए तो जंप छः गुनी अधिक लगाएगा। कोई यहाँ पर पृथ्वी पर जितनी जंप लगा रहा है तो वो छः गुनी अधिक चंद्रमा पर लगाएगा। वायुमंडल नहीं है इसलिए आवाज़ सुनाई नहीं देती है चंद्रमा पर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सल्फर का उपयोग होता है, सल्फर का उपयोग होता है तो सल्फर का उपयोग उपरोक्त सभी डायनामाइट में। तो साथियों अगला क्वेश्चन दिया है, बिल्ली को रात में अधिक दिखाई देता है, किस कारण से अधिक दिखाई देता है बिल्ली को रात में? तो ऐसा किस कारण से? नींद में, नींद में, नींद, दिन में नींद आने, दिन में नींद आने से, ऐसा तो कारण नहीं हो सकता साथियों इसका। तो इसका जो राइट आंसर है वो पुतली की विशेष बनावट की वजह से ये बिल्ली को रात में अधिक दिखाई देता है। नेक्स्ट, ऊष्मा की अच्छी चालक कौन सी धातु होती है? तो भाई अगर देखा जाए तो सोने, सोना नहीं चांदी है, और चांदी के यदि तारों को लगाया जाए तो सबसे अच्छा ऊष्मा का ह्रास नहीं होगा, लेकिन चोर चुरा ले जाएंगे। तो भाई इसलिए एल्युमिनियम या के ही वायर जो रहते हैं। और उसके बाद अगर ऊष्मा का अच्छा अवशोषक है, ऊष्मा का अच्छा चालक है, तो वो चांदी के बाद तांबा, तांबा है। तो इसका राइट आंसर साथियों चांदी है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गर्मी में मकान को सफ़ेद रंग से पुतवाना क्यों पसंद करते हैं? तो वो ऊष्मा के अच्छे परावर्तक होते हैं, हीटेड नहीं होते जाना। तो इसका राइट आंसर है सी। नेक्स्ट, केतली में लकड़ी का हैंडल क्यों लगाते हैं?
तो इसका राइट आंसर सभी को पता होगा, गर्म नहीं होता है और कुचालक होता है ताप का। नेक्स्ट, एक ही ताप पर दाब के दाब पर समान आयतन वाली गैसों में गैसों में अणुओं की संख्या समान होती है, निम्नलिखित में से यह नियम कौन सा है? बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम या गेलू साक के आयतन संबंधी नियम या एवोगैड्रो की परिकल्पना। तो ये एवोगैड्रो की परिकल्पना का नियम ही कहलाता है। एक ही ताप दाब पर समान आयतन वाली वस्तुओं में अणुओं की समान संख्या होती है। चलिए इसका आंसर देखते हैं, एवोगैड्रो संख्या। तो साथियों, हम अगले वीडियो में मिल रहे हैं एक इससे भी अच्छा इंटरेस्टेड video लेकर के आ रहे हैं जो C M rise परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं, आप मिस नहीं करिएगा। हमें इस video पर अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।